क्या आप भी एक पेड टूल का मजा फ्री में लेना चाहते हो? जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखिए। इस वीडियो में मैंने आपको पूरा प्रैक्टिकल करके बताया है कि आप कैसे कोई भी seo पेड टूल को फ्री में यूज कर पाएंगे। मैं आपको एक वेबसाइट के बारे में बताऊंगा जहां पे आप पूरा वॉल्यूम, सीपीसी जो भी एक पेड टूल में होता है वो आप एकदम इजीली फ्री ऑफ कॉस्ट में उसको यूज कर पाएंगे। मैं आपको इतना ज़रूर कहूँगा कि वीडियो को कहीं पे भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि अगर स्किप करेंगे तो आपको एक बहुत ही मज़ेदार वीडियो का मज़ा नहीं ले पाएंगे। अगर आपका कोई क्लाइंट है, अगर आपको नहीं पता कि seo में कीवर्ड रिसर्च कैसे होता है, नहीं होता है, तो इस वीडियो को पूरा देखिए। एक ही वीडियो में मैं आपको पूरा चीज़ें बताऊंगा और इस एक ही वीडियो में मैं आपको पूरा वेबसाइट के गाइड भी बता दूंगा कि आप कैसे करके उसको यूज़ करेंगे और कैसे करके उस वेबसाइट का मज़ा आप लेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं नील, आप सभी को स्वागत है technical nill यूट्यूब चैनल में। सबसे तो पहले हम लोग बात करते हैं कि ये seo चीज़ क्या है और seo का फुल फॉर्म क्या है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि seo का full form search engine optimization है। अगर आप में से बहुत से लोगों को शायद पता होगा, नहीं पता है तो आप लोग जान लीजिए। seo का full form search engine optimization है। अभी seo काम क्या करता है? सबसे तो पहली बात है, मान के चलो आपने कॉफ़ी शॉप नियर मी या कोई भी गूगल में जाकर सर्च किया कि कॉफ़ी शॉप। अभी गूगल आपके सामने बहुत से वेबसाइट, बहुत से मैप में जाएंगे तो बहुत से लिस्ट आपको दिखाई देगा। तो उन लिस्ट को गूगल कैसे करके सर्च करता है या कैसे करके फाइंड करता है। अभी मान के चलिए आप एक वेबसाइट क्रिएट किए हो, उस वेबसाइट के अंदर आपने कॉफ़ी शॉप नियर मी या कॉफ़ी शॉप रिलेटेड कुछ कंटेंट लिखे हैं। अभी क्या होगा, मान के चलिए कि आप कोलकाता में रहते हो तो आपने लिखा है गूगल में कॉफ़ी शॉप नियर मी और उसके बाद कोलकाता या सिटी आपने दिया है कोलकाता, उसके बाद आपने यहाँ पे आर्टिकल लिखना स्टार्ट किया है, ठीक है। अभी क्या किया है गूगल, जब कोई भी बंदा या कोई भी क्लाइंट का कोई भी अगर गूगल में जाके सर्च करता है कि कॉफ़ी शॉप नियर मी, और गूगल उसका लोकेशन पहले देखेगा, अगर कोलकाता में रहता है तो उसका अंदर अगर वो कॉफ़ी शॉप आता है तो वो आपके सामने रिजल्ट को ले आके शो कर देगा। तो इसी तरह से काम करते हैं search engine optimization. अभी आप अगर आप गूगल में जाकर सर्च करेंगे web development company in Kolkata, तो आपको बहुत से रिजल्ट आएगा। तो इस कीवर्ड में पर्टिकुलर, कोई भी पर्टिकुलर कीवर्ड में एक आर्टिकल अगर आप लिखेंगे तो दोनों मार्ज होके गूगल क्या करेगा, कोई भी बंदा या कोई भी चीज़ अगर गूगल में कोई सर्च करता है उससे रिलेटेड कोई रिजल्ट जो उसके पास मिलता है, आप वो अपना डेटाबेस से रिजल्ट को शो करता है। अभी मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा कि कीवर्ड रिसर्च होता कैसे है, इसको कैसे करके आप लोग करेंगे। अगर आप कि कोई भी अगर नहीं जानता है कि बहुत से पेड टूल है, हम लोग कैसे करेंगे नहीं करेंगे, आपको कहीं जाने का ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो को पूरा देखिए, इस वीडियो में मैं आपको पूरा चीज़ें बताऊंगा। आगे आने वाले फ्यूचर के टाइम का जो वीडियो आएगा उसमें हम लोग बहुत से चीज़ों को लेके सीखेंगे। तो चलिए दोस्तों, हम लोग प्रैक्टिकल स्क्रीन में जाने के बाद इस वीडियो को पूरा कंप्लीट करते हैं।
अगर आप इस चैनल में नए हो तो अभी जाके सब्सक्राइब कलर का जो बटन है इसको क्लिक कीजिए और उसके बाद यहाँ पे जो बेल आइकन है इसको दबा के ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दीजिए। तो अभी जैसे कि दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, आपको सबसे पहले गूगल ओपन करना है। गूगल ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है BIQ और उसके बाद यहाँ पे आपको इसको इस पॉपअप को मैं यहाँ पे हटा देता हूँ। आपको उसके बाद यहाँ पे B I Q dot cloud के जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसके ऊपर बस आपको सिंपली क्लिक करना है। और ये बहुत ही मतलब अमेजिंग एक पेड टूल है, मगर इसको हम लोग फ्री में कैसे यूज करेंगे आज वही चीज हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो अभी सबसे पहले होगा होगा अभी यहाँ पे आप किसी भी अकाउंट से लॉगिन कर सकते हो, गूगल से भी कर सकते हो या फेसबुक से भी कर सकते हो, आपके मर्जी, आप किससे करेंगे वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। फिलहाल मैं यहाँ पे गूगल से कर लेता हूँ, तो मैं सिंपली इसके ऊपर क्लिक करूंगा और अभी हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि हम लोग के सामने अभी ओपन होके क्या आता है। तो अभी यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे मेरा अकाउंट से ओपन होके आ चुका है। अभी मैं यहाँ पे सिंपली इसके ऊपर अगर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे एक जो नोटिफिकेशन आपके सामने है, मैं इसको आपको पढ़ के सुनाना चाहूंगा। You could get unlimited access to keyword intelligence, content intelligence and collection today. इसके मतलब क्या है? अभी यहाँ पे आप यहाँ पे जो दो आ, आ, जो आइकन यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, इसमें आप लोग अनलिमिटेड एक्सेस आपको मिलेगा और आप अनलिमिटेड कीवर्ड वगैरह यहाँ पे सर्च कर सकते हो। कैसे करके होगा मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। अभी फिलहाल मैं इसको ओपन करता हूँ यहाँ पे क्लिक करके। अभी जब मैंने इसको ओपन किया, ओपन करने के बाद यहाँ पे मान के चलो आपके सामने एक ऐसा करके आपका बोर्ड आएगा, इसमें आपको सर्च करना है। अभी मान के चलते हम लोग यहाँ पे आ, सर्च करेंगे कीवर्ड रिसर्च। कीवर्ड रिसर्च के बाद हम लोग यहाँ पे हम लोगों का जो, तो मैंने यहाँ पे इंडिया दिया और यहाँ पे आप इंग्लिश भी दे सकते हो या हिंदी और कोई भी लैंग्वेज के लिए आप यहाँ पे दे सकते हो। ये टूल आपको कैसे हेल्प करेगा मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। अभी यहाँ पे हम लोग सर्च मारेंगे तो इस कीवर्ड रिसर्च से क्या सर्चेज आता है हम लोगों के सामने, अभी हम लोग वही चीजें यहाँ पे देखेंगे। मैं आपको इतना कह सकता हूँ दावे से, जो कोई भी पेड टूल्स यूज करते हो वो लोग अगर इसको एक बार यूज करते हो तो उनका सामने पता ही चल जाएगा कि किस तरह से ये टूल आपको फ्री में जो चीजें प्रोवाइड करेगा। पेड टूल का मजा आपको यहीं पे मिल जाएगा, किसी और जगह में आपको जाने का जरूरत नहीं है। यूट्यूब वगैरह का वीडियो कहीं पे भी अगर आर्टिकल वगैरह लिखते हो, कीवर्ड रिसर्च बहुत जरूरत है, नहीं तो आपको ऑर्गेनिक ट्रैफिक नहीं मिलेगा। इसी रिगार्डिंग इस वेबसाइट को आप लोग यूज कीजिए। मैं इतना दावे से आपको कह सकता हूँ कहीं और आपको जाने का जरूरत नहीं है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो टोटल कीवर्ड रिसर्च हम लोगों के सामने आ चुका है 363। बाकी कीवर्ड हम लोगों का keyword research, country India, language Hindi आया है। इसका वॉल्यूम आप देख सकते हो कैसे जा रहा है। बाकी यहाँ पे वॉल्यूम देखिए आप, सीपीसी रेट यहाँ पे आप देख सकते हो, और भी बहुत सी चीजें हैं।
अभी अगर मान के चलो यहाँ पे जैसे कि मेरा सामने अभी सब कुछ है, मैं फिर भी यहाँ पे मान के चलो मैं सीपीसी क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे सिक्स पॉइंट टेन डॉलर आपके सामने दिखाई दे रहा है। वॉल्यूम अगर आप देखना चाहोगे तो वॉल्यूम के ऊपर दो बार क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे वॉल्यूम सर्चेज यहाँ पे देख सकते हो। अभी आपको जो भी करना होगा उसके ऊपर बस आपको दो बार क्लिक करना है, आपको रिजल्ट मिल जाएगा। अभी मैं आपको यहाँ पे सिखाऊंगा, जैसे कि मान के चलो कोई भी यहाँ पे बहुत सारे आपके सामने आ चुका है कीवर्ड। अभी आपको मान के चलो इसको डाउनलोड करना है, कैसे करके डाउनलोड करेंगे? मैं मान के चलो कि मैं यहाँ से मैं ए दो तीन चार में कीवर्ड को डाउनलोड करना चाहूंगा, ठीक है, दो तीन चार वगैरह। अभी हम लोग यहाँ पे एक्सपोर्ट में क्लिक करेंगे और एक्सपोर्ट क्लिक करने के बाद हम लोग यहाँ पे एक्सपोर्ट टू पीडीएफ, अगर आपके पास सीएसवी है तो आप उसको भी यूज कर सकते हो, what Excel sheet में आपका दिखाई देगा। और पीडीएफ अगर आप इंस्टॉल करेंगे तो इसके ऊपर अगर एक बार क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऑटोमेटिकली यहाँ पे आप नीचे देख पाएंगे कि पीडीएफ मेरा डाउनलोड हो गया है। इसको अगर ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा जहाँ पे आप लोग सब कुछ देख सकते हो। फिलहाल इसको मैं क्लोज करता हूँ। अभी कंटेंट आइडियाज, अभी इसके बारे में मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ। सबसे तो पहली बात है कि गूगल के अंदर जो टॉप टेन वेबसाइट्स जो कि रैंक होके आया है या रैंक हो रहा है, उनके अंदर जो भी कीवर्ड्स है वो आपके सामने गूगल ले आके देगा। जैसे कैसे मैं आपको यहाँ पे पॉइंटर को मैं अगर शो करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो मैसेज शो हो रहा है, तो यहाँ पे जो भी टेन, टॉप टेन वेबसाइट में जो भी रैंकिंग हो रहा है उसके अंदर जो कीवर्ड्स है वो आपके सामने ले आके देगा। अभी अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे पॉपुलर क्वेश्चंस, जो कि मैंने यहाँ पे ऑलरेडी पॉपुलर क्वेश्चन को क्लिक करके रखा है तो इसको मैं क्लोज कर दूंगा। पॉपुलर क्वेश्चन का काम क्या है, गूगल के अंदर जो भी जो भी क्वेश्चंस पूछा जाता है जिनका आंसर गूगल देता है उन्हीं रिजल्ट्स को आपके सामने ले आके देगा। मतलब मान के चलिए जैसे कि आप सबसे पहले यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मैंने जो आपको हिंदी में बताया वही आपको यहाँ पे इंग्लिश में दिखाई देगा, आप चाहे तो पढ़ सकते हैं। अभी मान के चलिए कि how do you do keyword research, इसका मतलब कि कोई यहाँ पे गूगल से क्वेश्चन पूछा गया है, उसका आंसर जो भी वेबसाइट या जो भी रिजल्ट है गूगल उसके सामने ले आके दिया है, आपके सामने भी एक लिंक दिया है। अगर आप इस लिंक को ओपन करेंगे तो उसी ब्लॉग या उसी आर्टिकल के अंदर आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। हाँ, एकदम सेम टू सेम हूबहू इसी को ही कॉपी मत कर देना, खुद से कुछ ट्राई करना, कुछ लिखना। आप देख सकते हो यहाँ पे what is keyword research, वो चाहे तो ऐसे पूरा पढ़ सकते हैं, एक बहुत बड़ा आर्टिकल है, वीडियो वगैरह सब कुछ है। तो मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। इन सारे चीजों को लेकर के आप एक बहुत ही बढ़िया आर्टिकल लिख सकते हो अपने क्लाइंट के लिए और बहुत दूर आगे तक जा सकते हो एकदम फ्री, आपको कोई भी पैसा यहाँ पे देना नहीं है।
बहुत से पेड जो कि प्लगइन्स आता है, टूल्स आता है, मगर मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। जितना हो सके आप फ्री में अगर करते हो तो आपको भी सुविधा मिलेगा और जो आपको क्लाइंट मिलेगा आप उनको बेस्ट टू बेस्ट सर्विस दे पाएंगे। क्योंकि अगर आपको सारी चीज़ें पता चल जा रहा है एक ही वेबसाइट से तो आप उनके लिए बहुत ही अच्छा एक आर्टिकल लिख पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो
अगर आप इस चैनल में नए हो तो अभी जाके सब्सक्राइब कलर का जो बटन है इसको क्लिक कीजिए और उसके बाद यहाँ पे जो बेल आइकन है इसको दबा के ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दीजिए।